लोग व्यक्तित्व का परिष्कार करने के लिए बैठते हैं तो दिक्कतें क्या आती हैं? तो छोटे-छोटे कुछ सूत्र जो पूज्य गुरुदेव ने बताए उनको हम लोग लेकर के जाएं। पहला सिद्धांत तो दोस्तों एकाग्रता का है। आदमी करना चाहता है, सारी बातें जो मैं बोल रहा हूँ ऐसा नहीं है कि आप पहली बार सुन रहे हैं, जानते हैं, हर व्यक्ति जानता है इस बात को, पर जो प्रयत्न हैं, जो हम लोगों के यत्न हैं, उनके अंदर एकाग्रता नहीं आ पाती। आदमी कभी थोड़े दिन ये करता है, कभी थोड़े दिन वो करता है, थोड़े दिन कुछ और कर लिया, थोड़े दिन कुछ और कर लिया, तो जो हमारे प्रयत्न हैं वो एकाग्र नहीं हो पाते, एक बिंदु के ऊपर नहीं लग पाते। और जब एक बिंदु के ऊपर नहीं लगते तो उसका कुछ परिणाम नहीं आता। अंग्रेजी में हम लोग बोलते हैं एनर्जी गोज अटेंशन फ्लोज, जिधर आपका अटेंशन चला गया उधर एनर्जी चली जाएगी। हम तो ऊर्जा हैं, हमारा यदि अटेंशन चला गया गंदी चीज़ की तरफ तो उधर चली जाएगी, हमारा अटेंशन चला गया भगवान की ओर तो वहाँ चली जाएगी। आवश्यकता हमारे प्रयत्नों के अंदर एकाग्रता को लाने की। एकाग्रता नहीं आ पाती क्योंकि आदमी का मन निरंतर भटकता रहता है, इधर से उधर घूम रहा है। आदमी के अंदर उस तरह की एकाग्रता की आवश्यकता है जैसा पातंजलि योग सूत्र में कहते हैं। पातंजलि कहते हैं देश बंधस्य चित्तस्य धारणा। यदि एक वस्तु के ऊपर, एक व्यक्ति के ऊपर, एक विषय के ऊपर मैं पूरा का पूरा समाहित हो जाता हूं, तैल धारावत कहते हैं व्यास, तैल धारावत, जैसे तेल की धारा होती है, ऊपर से आप डालो और नीचे टक चली जाती है, यहां से डालो तो ऐसा नहीं कि एक बूंद इधर उधर गई, वैसे ही मेरी पूरी की पूरी चेतना यदि एक ही विषय में चली जाती है तो कहते हैं तब एकाग्रता है। तत्र प्रत्ययिकता नता ध्यानम, कहते हैं कि उसके बाद जब आपकी चेतना अविरल रूप से आप और जिस वस्तु के विषय में आप ध्यान कर रहे हैं उन दोनों के बीच में कोई अंतर न रह जाए, तब आपके अंदर ध्यान है। गुरुदेव के विषय में आप ध्यान कर रहे हैं और ध्यान इतना प्रगाढ़ हो जाए कि यदि कोई आ जाए तो उसको ये अंतर न पता चले कि गुरुदेव हैं वहां पर कि आप हैं, दोनों खत्म, दोनों मिलकर के एक हो गए, दोनों की चेतना एकाकार हो गई, दोनों की जो शक्तियां हैं वो एक हो गई। उस समय में सही एकाग्रता और सही ध्यान जन्म लेता है। वो जलालुद्दीन रूमी की बड़ी प्यारी सी कथा है। प्रेमी भक्त प्रेमिका से भगवान से मिलने के लिए गया, दरवाजा खटखटाया तो अंदर से आवाज आई, भगवान ने बोला कौन है? प्रेमी बोला मैं हूं। भगवान बोले इस झोपड़ी के अंदर मैं और तू नहीं रह सकते, एक ही जन रह सकता है। प्रेमी चला गया, एक साल तक तपस्या करी, दोबारा लौटा, दरवाजा खटखटाया, अंदर से भगवान ने पूछा कि कौन है? बोले तू है, मैं खत्म हो गया हूं। भगवान बोले अब आ जा, जब मैं नहीं रहता तू ही तू रहता है। वो कबीरदास ने कहा है ना, प्रेम गली अति साकरी जावे दो न समाए। बहुत छोटी गली है भगवान की, दो नहीं आते इसमें।
जब मैं था तब हरि नहीं, जब हरि है तब मैं नहीं। जब तक मैं रहता है तब तक भगवान नहीं आ पाते, जब भगवान आ जाते हैं तो मैं की जगह नहीं रह जाती। वो सही एकाग्रता को जन्म देते हैं। वैसी एकाग्रता जैसे अर्जुन के सामने थी, नीचे पानी रख दिया, ऊपर पेड़ पे मछली बाँध दी और चक्र में मछली को बाँध करके घुमा दिया, और फिर द्रोणाचार्य ने सबको कहा निशाना लगाओ। निशाना लगाने से पूछा दिख क्या रहा है ये बताओ। किसी ने कहा आकाश दिख रहा है, किसी ने कहा पेड़ दिख रहा है, किसी ने कहा चक्र दिख रहा है, किसी ने कहा मछली दिख रही है। अर्जुन ने कहा मछली की आंख के अलावा कुछ नहीं दिख रहा है। द्रोणाचार्य ने कहा निशाना लगाओ, तुम्हारा लगेगा। उस एकाग्रता की आवश्यकता है कि आदमी के अंदर इतनी एकाग्रता आ जाए कि जिस विषय के विषय में आप सोच रहे हैं उसके अलावा कुछ न दिखे, उसके अलावा जीवन में और किसी चीज का स्थान न रह जाए, तो सच्ची एकाग्रता जन्म लेती है। और उस एकाग्रता को पाने के लिए क्या करने की आवश्यकता है? उस एकाग्रता को पाने के लिए दोस्तों दो तीन चीज़ों की आवश्यकता है। पहला तो हम लोगों को संकल्प सही लेने की आवश्यकता है। आदमी क्या है कि पथ पर बढ़ जाता है पर बिना संकल्प के बढ़ जाता है। संकल्प हम लोग सोचते हैं डिटर्मिनेशन से, और जो सबसे बड़ी गलती संकल्प के साथ होती है कि लोग ये सोचते हैं कि कोई दूसरा संकल्प दिला दे। कोई दूसरा संकल्प दिलाएगा तो वो आदेश है, संकल्प नहीं है। आपके भीतर से संकल्प को जन्म लेना चाहिए। जब हमारे भीतर से निकल कर के आए तभी तो संकल्प है। किसी और ने कह दिया कि आप ये करो तो आदेश है, आपको उसका पालन करना है। या एक छोटे ने कह दिया तो अनुरोध है, बड़े ने कह दिया तो आदेश। पर हमारे भीतर से नहीं निकला तब तक संकल्प नहीं है। वो संकल्प तभी संकल्प बन पाता है जब हमारी चेतना से निकल करके आता है। तो आदमी संकल्प को अच्छे से समझे। संकल्प वो है उन शर्तों को पूरा करना जिस यात्रा पर हम लोग निकलें। छोटा सा काम हम लोग करते हैं, मोबाइल खरीदने के लिए जाएं तो मोबाइल बेचने वाला पांच पेपरों पे साइन कराता है, टर्म्स एंड कंडीशन पे साइन कराता है। भगवान की विभूतियां मुफ्त में कैसे मिल जाएंगी? साइन तो पूरा ही करना पड़ता है, अपना पूरा अस्तित्व दांव पर लगाना पड़ता है, अपना पूरा व्यक्तित्व लगाना पड़ता है। छोटा सा पेन भी नहीं खरीदने देता आदमी बिना पैसे के, छोटी सी चीज भी नहीं मिलती आदमी को बिना कॉन्ट्रैक्ट पर साइन करे। तो ये जो संकल्प हम लोग ले रहे हैं, हाथ में पुष्प अक्षत और जल ले लिया और भगवान से कह रहे हैं विष्णु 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 श्रीमद् भगवतो महापुरुषस्य विष्णु राज्ञा प्रवर्तमानस्य श्री ब्रह्मणो द्वितीय परार्धे श्री श्वेतवाराह कल्पे, वो जब हम लोग कह रहे हैं, जब हमने उस चीज को कहा तो कहते समय में आप ध्यान से पढ़ें, गुरुदेव ने जो संकल्प लिखा है, संकल्प में शर्तें लिखी हैं कि मैं इन चीजों का पालन करूंगा, ये शर्त है, ये शर्त पूरी करूंगा तब भगवान आप इस चीज को हमें देना। शर्त हम पूरी नहीं करें और भगवान से मांग लें तो गलत हो गया ना। काम तो हमने किया नहीं, मेहनताना लेने के लिए पहुंच गए तो कैसी बात है, कौन देने लगेगा? पहले तो काम करना पड़ेगा ना। तो लक्ष्य आदमी को पहले तय करना पड़ता है। संकल्प आता है जब पहले लक्ष्य तय हो।
लक्ष्य अच्छे से तय करने की आवश्यकता है कि साधना कर क्यों रहे हैं, जीवन का उद्देश्य क्या है, करना क्यों चाहते हैं, हम लोगों के मन में भाव क्या है। और लक्ष्य के बगैर जीवन की कोई यात्रा नहीं होती। मैं यहाँ से बाहर निकलूं और प्रखर प्रज्ञा से बाहर निकल जाऊं, अपने हाईवे पे जाके खड़ा हो जाऊं और विक्रम में बैठ जाऊं, वो कहे कहाँ को जाना है साहब? बोले जहाँ जाना है भैया, तो जिधर को भी ले चल, बताना पड़ेगा ना। बहादराबाद जाना है कि ऋषिकेश जाना है कि ललतारो पुल जाना है, बताना पड़ेगा। बिना बताए यात्रा कैसे हो जाएगी? एक विक्रम वाला बिना लक्ष्य के नहीं ले जाता, भगवान कैसे बिना लक्ष्य के ले जाएंगे? बताना तो पड़ेगा। आदमी पढ़ने के लिए जाता है और पढ़ने के लिए जाए और किसी भी क्लास में बैठ जाए, वो कहे कि साहब आपको बनना क्या है, बोले आप जो भी पढ़ा रहे हो पढ़ा दो, हम तो जहाँ बैठ गए बैठ गए। ऐसा थोड़ी होगा। डॉक्टरी पढ़नी है तो दूसरी क्लास में बैठना पड़ेगा, कॉमर्स पढ़ना है तो दूसरी में बैठना पड़ेगा। लक्ष्य तो पहले तय करना पड़ेगा। और जब लक्ष्य तय हो गया तो लक्ष्य के साथ मनोयोग को लगाना पड़ता है। मन वहाँ पर लगे, हम लोगों की भावनाएं लगे, हम लोगों का दिल उस जगह पर जा कर के लगे। आदमी क्या है, संकल्प ले लेता है पर संकल्प को बोझ की तरह से कर रहा है। भावना का जुड़ना जरूरी है ना। भावना जब जुड़ती है तब जाकर के लक्ष्य सफलता की ओर आ पाता है। जब तक भावना नहीं जुड़ेगी तब तक वो लक्ष्य सफल नहीं हो पाता। वो एक स्वामी रामतीर्थ की कहानी है, बड़ी प्यारी कहानी है। स्वामी रामतीर्थ थे, टिहरी के ऊपर जा रहे थे। तो टिहरी के ऊपर जब वो चढ़ते हुए जा रहे थे तो उन्होंने देखा कि उनको चढ़ने में तकलीफ हो रही है। और एक छोटी सी बच्ची थी बारह साल की, वो अपने भाई को दस बारह साल, वो भी रहा होगा आठ नौ साल का, उसको एकदम कंधे पे उठा रखा था ऐसे बोरे की तरह से और चढ़ती चली जा रही थी। तो रामतीर्थ को लगा कि ये जब मुझको इतनी तकलीफ हो रही है तो बच्ची को तो बहुत ही हो रही होगी। उन्होंने कहा कि तू बेटा मुझे दे दे, तुझको ये भार लग रहा होगा। तो बच्ची हंस करके बोली कि स्वामी जी भार आपके लिए होगा, मेरे लिए भाई है। मेरे लिए तो भाई, भार आपके लिए, हमारे लिए भाई है तो भार नहीं। वैसे ही संकल्प तब तक भार होता है जब तक हमने सोचा कि किसी और ने दिया, हमारे दिल से निकला तो भार कहाँ से हो जाएगा। आदमी सब करने के लिए समय निकाल ही लेता है ना। जिस चीज़ से आपको प्यार है, जिस चीज़ पे आपका पूरा आदर और सम्मान है, उसके लिए आदमी समय निकालता है।